गरे लुपचार और सुकी जीवन चैनल पर आपका हाड़ दिख स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे चहरे के दाग धब्बे और जाईयों को दूर करने का एक पहुती आसान और गरे लुनुस्का दोस्तो चहरे और सरीर के कैई हिस्सों पर दाग धब्बे अकसर पढ़ जाते हैं जिनने देखकर खुबसूरत और बेदाग तुछा पाना एक सपने के जैसा लगता है सरीर के किसी एक या कैई हिस्सों पर पड़े गहरे काले दाग धब्बों को पिग्मेंटेशन या हाइपर पिग्मेंटेशन कहा जाता है दोस्तों त्वेचा से संबंधित ये समस्या किसी भी उम्र में और किसी को भी हो सकती है महिलाओं को भी हो सकती है और पूरुशों को भी हो सकती है लेकिन ये आसानी से इसको ठीक क्या जा सकता है इसे छुटकारा भी पाया जा सकता है आज ऐसा ही एक सांदार नुस्का हम आपके लिए लेकर आए हैं जो बहुत ही आसान है इसको बनाना, और इस्तमाल करना भी बहुत आसान है इसको बनाने के लिए आपको सिर्फ दो चीजों की जरुत होगी एक तो हल्दी पॉड़र आपके जरूर किचन में होगा और एक चम्मच इसमें हमें चाहिए नीबू का रस अब इसको देख लेते हैं बनाने का तरीका किस तरह से इसको बनाना है दोस्तो इसके लिए आप एक चम्मच हल्दी का पॉडर ले ले लिजे और इसमें मिलाईए आप एक चम्मच नीबू का रस ये एक चम्मच इसमें नीबू का रस हो गया और इस तरह से इसे मिला कर अच्छे से निक्स कर ले और इसका मुलायम सा पेष्ट बना लेजे जरुत पढ़ने पर इसमें थोड़ा नीबू का रस और भी जादा मिलाए जा सकता है यदि मुलायम सा पेष्ट ना बने तो थोड़ा रस हमने इसमें और लिया है तो आप देखेंगे कि इस तरह से ये मुलायम पेष्ट बनकर तयार हो जाता है आप वसकता कि अनुसार आप दो चम्मच हल्दी भी ले सकते हैं ये पेष्ट बन गया इसका अब आपको करना ये है कि आप पहले अपने चहरे को अच्छे से धो लें पानी से साफ कर लें और उसके बाद अपने चहरे पर इसको लगा लीजिए अच्छे से और इसको कम से कम आप 15 मिनिट तक इसको लगा रहने दीजिए अपने चहरे पर और 15 मिनिट के बाद फिर नॉर्मल पानी से या हलके गरम पानी से अपने चहरे को धो लीजिए सिर्फ इतना आपको करना है दोस्तो सुभे से लेकर रात तक किसी भी समय आप इसको पूरे दिन में सिर्फ एक बार लगा लीजिए और इसी के लगाने से आपके चहरे की चमक लोट आएगी आपके चहरे से काले दाग धबे और जाईया उनका नाम और निसान मट जाएगा और पहले से भी जादा खुबसूरत आपका चहरा हो जाएगा दोस्तो हल्दी को आम तोर पर सभी के घरों में इस्तिमाल किया जाता है और ये दाग धबों को काले दाग धबों को जाईयों को साफ करने के लिए और त्वेचा पर चमक लाने के लिए इस्तिमाल किया जाता है ये बहुत ही सांदार औसदी के तरेस को इस्तिमाल किया जाता है और तुचा की चमक बनाए रखने के लिए तुचा को खुबसूरत बनाने के लिए हल्दी बहुत अच्छा काम करती है ये तुचा के पीच लेवल को नियंतिरित करता है दोस्तो आज के लिए सिर्फ इतना ही हमारी ये वीडियो और बताएगे इन उसका आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें लाइक करें और दूसरे लोग के साथ भी शेयर करें हम जल्दी फिल लोटेंगे कुछ नई मर्च और उनकी आसान से उपायों के साथ तक तक आप हसते रहें, मस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें